जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK Jobs Gyan में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय डाक विभाग के द्वारा तीन राज्यों के लिए 3600 प्लस पोस्टों पर भर्ती निकाली गई है। तो दोस्तों इसमें जो आपके पोस्ट नेम है वो ग्रामीण डाक सेवक बीपीएम और एबीपीएम, इसमें आपको पोस्टें निकाली गई हैं। तो दोस्तों अगर आप दसवीं पास हैं तो आप इन तीनों पोस्टों को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करें इसकी एज लिमिट की, तो इसमें आपको एज लिमिट अठारह से चालीस वर्ष तक दी गई है। तो दोस्तों आगे हम आपको बताएंगे कि इसमें आपको और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है और ये तीन कौन-कौन से राज्य हैं जिसमें आपको वैकेंसियाँ निकाली गई हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके और आप भी इसे अप्लाई कर सकें। तो दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk JobsGyan को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी ही और नई नई वैकेंसीज़ की डिटेल लेकर आ सकें। तो दोस्तों ये इंडियन पोस्ट की ऑफिशियल वेबसाइट है जिसमें आपको तीन राज्यों के लिए नोटिफिकेशन निकाली गई है। तो दोस्तों इसमें जो आपका सबसे पहला राज्य है वो है आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों इसमें आपको बाईस सौ छियानवे पोस्टें निकाली गई हैं। तो दोस्तों बात करें इससे अगला, तो वो अगला है दिल्ली, जिसमें आपको टोटल दो सौ तैंतीस पोस्टों के लिए इसमें आवेदन मांगे गए हैं और इसमें जो थर्ड है वो तेलंगाना है। तो दोस्तों इसमें आपको ग्यारह सौ पचास पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। तो दोस्तों आप यहीं से इसे जो है ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। और दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इसमें आपको और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपकी सबसे पहली पोस्ट है वो है ब्रांच पोस्ट मास्टर बीपीएम की। तो दोस्तों इसके बाद आपकी जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की एबीपीएम, और जो इसमें थर्ड है वो है डाक सेवक की। तो दोस्तों ये तीनों इसमें आपको पोस्टें निकाली गई हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि इसमें आपको सैलरी कितनी दी जाएगी। तो जो कैटेगरी है बीपीएम वाले हैं उनके लिए चार घंटे के लिए आपको बारह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी और अगर आप पाँच घंटे वर्क करते हैं तो आपको साढ़े चौदह हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। तो दोस्तों इसके बाद जो एबीपीएम और डाक सेवक है उनके लिए चार घंटे के दस हज़ार हैं और अगर आप पाँच घंटे जॉब करते हैं तो उसके लिए आपको बारह हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो अठारह से चालीस साल तक दी गई है, जो कि आपकी काउंट की जाएगी सताईस एक दो हज़ार इक्कीस तक। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको एससी और एसटी के लिए पाँच साल की छूट दी जाएगी, अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी के लिए तीन साल की छूट दी जाएगी। इसके बाद जो ईडब्ल्यूएस है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, उनके लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है। और जो पीडब्ल्यूडी वाले हैं उनके लिए दस साल की है और पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए तेरह साल की है और पीडब्ल्यूडी एससी सी एस टी के लिए पंद्रह साल की छूट इसमें आपको दी जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो अगर आप टेंथ पास हैं तो इसे अप्लाई कर सकते हैं और आपको जहाँ की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की जो लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज, वो आपको आनी चाहिए। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं लोकल लैंग्वेज की। तो इसमें जैसे आपका आंध्र प्रदेश है तो यहाँ पर तेलुगु बोली जाती है, असम में आसामी बोली जाती है, इसके बाद बिहार में हिंदी, छत्तीसगढ़ में हिंदी, दिल्ली में हिंदी और गुजरात में गुजराती, हरियाणा में हिंदी, हिमाचल में हिंदी, जम्मू एंड कश्मीर सर्कल में उर्दू या हिंदी बोली जाती है। तो दोस्तों ऐसे ही आप यहाँ से जो है लैंग्वेजें चेक कर सकते हैं कि इसमें कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन सी राज्य बोल कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है। तो दोस्तों आगे हम आपको बताते हैं कि आप इसे ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलता हूं और वहां से बताता हूं कि आप इसे ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसमें आपको सबसे पहला आपका जो स्टेप है वो है रजिस्ट्रेशन का, उसके बाद आपकी फ़ीस पेमेंट की जाएगी, उसके बाद आपका ऑनलाइन अप्लाई होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन चूज़ करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिया गया है। तो दोस्तों ये इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जो आपने अप्लाई करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपने अपना एप्लीकेंट नेम लिखना है जो आपका टेंथ के सर्टिफिकेट पर है। उसके बाद आपका father name, mobile number, Aadhaar card, email, date of birth, gender, community, आपका जर्नल है, S C S T, O B C कौन सा है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे। तो दोस्तों इसके बाद ऐसे ही इसमें आपको और भी ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपने ये आपने जो है अच्छी तरह से पढ़ने हैं और तभी आप इसे जो है अप्लाई करोगे। तो दोस्तों जब आप ये सब पूरा कर लोगे तो आपने ये कैप्चा यहाँ पर भरना है। तो दोस्तों इससे पहले आप यहाँ से अपना प्रीव्यू भी देख सकते हो कि आपने फॉर्म ठीक भरा है या नहीं। उसके बाद आपने इन दोनों ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आपने इसकी जो फ़ीस है वो पे करनी है, उसके बाद आप इसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इन सब जॉब्स के रिगार्डिंग अगर आपकी कोई क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।